बीजेपी दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष Virendra Sachdeva का कहना है कि केजरीवाल सवालों से भाग रहे हैं, अगर वो बेगुनाह है तो उन्हें कोई घोटाला नहीं किया है तो उन्हें फिर जांच एजेंसियों के सामने पेश होने में क्या दिक्कत है।
तो बीजेपी दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष
गांधी कहा करते थे कि शराब जो है शरीर और आत्मा का नाश करती है, पर इस शराब ने तो arvind kejriwal के चरित्र का भी नाश किया है। आज सुबह से मैं देख रहा हूं कि चोरों की बारात शोर मचा रही है, विलाप कर रही है कि हाय अरविंद, हाय अरविंद। अरे जब चोरी की थी, भ्रष्टाचार किया था, उस समय ध्यान नहीं आया था। जांच एजेंसी से भाग रहे हैं आप, तीन तीन बार बुलाने के बाद आप पेश नहीं हो रहे हैं और अब विलाप कर रहे हैं कि हाय हम गिरफ्तार हो सकते हैं। अरे जांच एजेंसी आपको बता के करेगी क्या? कानूनी प्रक्रिया का पालन आपको करना था arvind kejriwal, आप नहीं कर रहे। मैं आज भी आपको सलाह देता हूं, आप अपने आप को कट्टर ईमानदार होने का दावा करते हैं, जाइए साक्ष्य रखिए जांच एजेंसी के सामने, क्योंकि आप खुद भी जानते हैं कि आपने शराब में घोटाला किया है, शराब नीति बदली है, उसमें भ्रष्टाचार किया है। अब जब भ्रष्टाचार किया तो उसका जवाब भी देना होगा। arvind kejriwal, आपको जवाब देना ही होगा।
और शराब नीति घोटाले में केजरीवाल को ईडी अब तक तीन बार समन कर चुकी है और आखिरी बार इक्कीस दिसंबर को उनके पास समन भेजा गया था,
लेकिन वो एक भी बार पेश नहीं हुए। और अब केजरीवाल ईडी को चिट्ठी लिखकर कहा है कि ईडी का व्यवहार मनमाना और गैर पारदर्शी है। केजरीवाल ने पूछा है कि उनको समन भेजकर बुलाने की वजह क्या है। इसके साथ ही केजरीवाल ने यह भी कहा है कि समन का उद्देश्य जांच है या मेरी प्रतिष्ठा को धूमिल करना है। केजरीवाल ने ईडी के सामने पेश ना होने की वजह भी अपनी चिट्ठी में बताई है।
उनका कहना है कि वो दिल्ली में होने वाले राज्यसभा चुनाव को लेकर व्यस्त हैं, साथ ही छब्बीस जनवरी की परेड को लेकर जो तैयारियां हो रही हैं उसको लेकर वो व्यस्त हैं। केजरीवाल ने ईडी से कहा है कि वो अपने सवाल की लिस्ट भेज दें, जवाब वो दे देंगे।
arvind kejriwal जी ने जो चिट्ठियां ईडी को लिखी हैं उसमें बार-बार कहा है कि सबसे पहले आप हमें ये बताइए आप हमें किस तौर पे बुला रहे हैं। अभी तक ईडी का कोई जवाब नहीं आया। दूसरी बात, उन्होंने ईडी को ये स्पष्ट तौर पे कहा है कि अगर आपके कोई भी सवाल हैं तो आप वो सवाल एक क्वेश्चनायर के फॉर्म में हमें भेज दीजिए, हम आपके सारे सवालों का जवाब दे देंगे। लेकिन आज तक ईडी ने एक भी क्वेश्चनायर arvind kejriwal जी को नहीं भेजा है। तो इसलिए ये बिल्कुल साफ है कि जो ईडी ये समन भेज रही है वो ना सिर्फ गैर कानूनी है, वो हंड्रेड परसेंट राजनीति से प्रेरित है और विपक्ष को खत्म करने की एक साजिश है।
आज ये उम्मीद की जा रही थी कि अगर थोड़ी भी मर्यादा arvind kejriwal में बची है, कानून के प्रति उनका सम्मान अभी जीवित है, तो वो जाएंगे और सारे प्रश्नों के उत्तर देंगे। हम तो हमेशा कहते हैं अगर आपने बेईमानी की नहीं तो डरना कैसा, दूध का दूध और शराब की शराब हो जाने दीजिए। तो आपको तो चाहिए कि ईडी के पास स्वयं जाएं, खाता और बही दें और दिखाएं कि आपने कोई भ्रष्टाचार, कोई पाप नहीं किया। लेकिन arvind kejriwal को लगता है खाता ना बही, जो भ्रष्टाचारी arvind kejriwal कहे वो ही सही।
और अब देखना होगा कि आखिरकार किस तरह से इस पूरे मामले पर आम आदमी पार्टी के ओर से जो नेता ने ट्वीट किया था आज वो क्या अपना रुख रखते हैं। इसको लेकर कुमार सोनू, साथ ही भास्कर और श्रुतिका तीनों ही इस पूरी खबर पर नजर बनाए हुए हैं। तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अब आपसे आगे अपडेट के लिए जुड़ेंगे।